नमस्कार दोस्तों, आप सबका हमारे इस YouTube channel Astro CP Tripathi में बहुत बहुत स्वागत है। मित्रों, आज हम उपस्थित हुए हैं किस दिशा में लगाएँ भागते हुए सात घोड़ों की तस्वीर, क्योंकि सात घोड़ों की तस्वीर बदल देंगे आपके किस्मत के पन्ने। तो वीडियो में हम आगे बढ़ें, आप हमारे चैनल को जल्दी से सब्सक्राइब कर लीजिए और बेल आइकन को मतलब घंटी के निशान को टच कीजिए और ऑल दबा लीजिए। मित्रों, वास्तु के अनुसार दौड़ते हुए सात घोड़ों की तस्वीर लगाना बहुत ही शुभ होता है। अगर आप अपने घर या दफ्तर में दौड़ते हुए घोड़े की तस्वीर लगाते हैं तो यह आपके कार्य में गति प्रदान करता है। दौड़ते हुए घोड़े सफलता, प्रगति और ताकत के प्रतीक माने जाते हैं। खासकर सात दौड़ते हुए घोड़े व्यवसाय की प्रगति का सूचक माने गए हैं, क्योंकि शास्त्रों के अनुसार सात अंक सार्वभौमिक है और प्राकृतिक भी है। मित्रों, व्यापार में प्रगति के लिए अपने ऑफिस की केबिन में सात दौड़ते हुए घोड़ों की तस्वीर लगाएँ। इन तस्वीरों को लगाते हुए इस बात का ध्यान जरूर रखें कि घोड़ों का मुंह ऑफिस के अंदर की ओर आते हुए होना चाहिए और दक्षिण दीवार पर तस्वीर को लगानी चाहिए। दौड़ते हुए घोड़े प्रगति के प्रतीक होते हैं, कार्य में गति प्रदान करते हैं। जो व्यक्ति बार-बार इन घोड़ों को देखता है, इसका सीधा असर व्यक्ति के कार्य प्रणाली पर पड़ता है। अतः ये घोड़े आपके कार्य में गति प्रदान कर सफलता दिलाने में मददगार साबित होंगे। मित्रों, वास्तुशास्त्र के अनुसार दौड़ते हुए घोड़ों की तस्वीर को घर में लगाने का महत्व बताया गया है, क्योंकि यह तस्वीर आपकी सफलता को गति देगी। वैसे तो इस प्रकार की तस्वीर को घर में कहीं पर भी लगा सकते हैं, लेकिन इसे घर के पूर्व दीवार में लगाने से अधिक लाभ मिलता है। इस तस्वीर को घर में लगाने से अच्छी अच्छी नौकरी जल्दी लगती है। नौकरी में प्रमोशन और सामाजिक मान सम्मान के अलावा धन लाभ का भी योग बनता है। मित्रों, ये ध्यान दें कि दौड़ते हुए सात घोड़ों की तस्वीर से सकारात्मक ऊर्जा उत्पन्न होती है, जो आपको प्रत्येक क्षेत्र में तरक्की और सफलता दिलाती है।
हर एंट्रेंस के लिए अलग-अलग दीवार का निर्धारण किया गया है। ध्यान रखें कि अकेले घोड़े की तस्वीर कभी भी ना लगाएं, क्योंकि इससे आपको फायदा की जगह नुकसान हो सकता है, जिससे धन का मार्ग रुकता है। जब भी लगाएं सात घोड़ों की तस्वीर ही लगाएं। सात घोड़ों की तस्वीर आपके कैरियर में बरकत लाती है और सात घोड़ों की तस्वीर घर में लगाने से जीवन में धन संबंधी ज़्यादा उतार चढ़ाव देखने को नहीं मिलते। प्रिय मित्रों, अस्थायी रूप से घर में लक्ष्मी का लक्ष्मी का निवास होता है। इसके लिए घर के मुख्य हॉल के दक्षिणी दीवार पर घर के अंदर आते हुए मुख वाली घोड़े की तस्वीर को लगानी चाहिए। घोड़े का फोटो खरीदते समय इस बात का ध्यान जरूर रखें कि घोड़े का चेहरा प्रसन्नचित्त मुद्रा में हो, ना कि आक्रोशित हो। ध्यान रखें कि घोड़े शक्ति और ऊर्जा का प्रतीक है और ख़ास करके सफ़ेद घोड़े सकारात्मक ऊर्जा के प्रतीक होते हैं। इसलिए घर और ऑफिस की नकारात्मक ऊर्जा को दूर कर सकारात्मक ऊर्जा को लाने के लिए सफ़ेद सात घोड़े की तस्वीर लगानी चाहिए। अगर आप कर्ज से परेशान हैं तो घर या दफ्तर के उत्तर पश्चिमी दिशा में आर्टिफिशियल घोड़े का जोड़ा रखें, या आपको किसी भी गिफ्ट शॉप पर आसानी से मिल जाएगी। कभी भी घोड़े की तस्वीर टूटी फूटी ना लगाएं, इस पर विशेष ध्यान रखें। कभी भी टूटी फूटी तस्वीर घर में नहीं लगाना चाहिए और ना ही धुंधली तस्वीर भी लगानी चाहिए। जिस तस्वीर में अलग-अलग दिशा में घोड़े दौड़ते हुए नजर आए वह तस्वीर भी नहीं लगाना चाहिए। दौड़ते हुए घोड़े की तस्वीर लगाए तो इससे घर में सुख समृद्धि और लक्ष्मी का वास होता है। मित्रों, तो ये था आज सात घोड़े के तस्वीर के ऊपर हमारा ये टिप्स, वास्तु टिप्स। आपको ये कैसा लगा आप हमें कमेंट करके ज़रूर बताएं और वीडियो को लाइक ज़रूर करें।